हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ सर्दियों में खाने वाली स्पेशल मटर की कचौड़ी। मटर की कचौड़ी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है चार कप मैदा। अब मैं इसमें डाल रही हूँ चार से पाँच चम्मच तेल। अब मैं इसमें डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच खाने वाला सोडा। अब इन सबको मसलते हुए सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैंने इन सबको मसलते हुए अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको गूंथते हुए इसका एक सॉफ्ट डो तैयार कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे अच्छे से गूंथ कर एक सॉफ्ट डो तैयार कर लिया है। अब इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगाकर इसको 15 मिनट रेस्ट के लिए रख देंगे। डो रेस्ट होता है तब तक हम स्टफिंग तैयार कर लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है 500 ग्राम हरा मटर, तीन हरी मिर्च और एक इंच अदरक का टुकड़ा। इन सबको मिक्सर जार में डालकर दरदरा पीस लेंगे। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, सूखा ही पीस लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, मैंने इन सबको दरदरा पीस लिया है। अब मैंने यहाँ पर लिया है पैन। पैन गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच तेल। तेल को गर्म कर लेंगे। तेल गर्म हो गया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी साबुत जीरा। इसे अच्छे से चटकने देंगे। अब मैं इसमें डाल रही हूँ पिसी हुई मटर। अब इसे चलाते हुए एक मिनट अच्छे से भून लेंगे। मैंने इसे एक मिनट अच्छे से भून लिया है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले। मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सी धनिया पाउडर, थोड़ी सी अमचूर पाउडर, थोड़ी सी गरम मसाला, थोड़ी सी क्रश की हुई अजवाइन और स्वाद अनुसार नमक। अब इन सबको मिक्स करते हुए तीन से चार मिनट अच्छे से भून लेंगे।
A few moments later.
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे तीन से चार मिनट अच्छे से भून लिया है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी सी धनिया पत्ता। इसे मिक्स कर लेंगे। अब गैस को बंद कर देते हैं और इसे ठंडा होने देंगे। देखिए फ्रेंड्स, इधर डो भी अच्छे से सेट हो गया है। अब इसको थोड़ा सा मसल लेते हैं। अब इसके लोई तोड़ लेंगे। लोई आप अपने हिसाब से छोटा या बड़ा तोड़ सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से सारे लोई को तोड़ लेंगे।
A few moments later.
देखिए फ्रेंड्स, सारे लोई को तोड़ लिया है। अब इन सबको इस तरह से करते हुए चिकना कर लेंगे। इस तरह से सारे लोई को चिकना कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, सारे लोई को चिकना कर लिया है। देखिए फ्रेंड्स, इधर स्टफिंग भी ठंडा हो गया है। अब इसके छोटे छोटे बॉल्स बना लेंगे। इस तरह से सारे स्टफिंग का बॉल्स बना लेंगे।
A few moments later.
देखिए फ्रेंड्स, सारे स्टफिंग का बॉल्स बनाकर तैयार कर लिया है। अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक लोई। अब इसका एक प्याले का शेप दे देंगे इस तरह से। अब इसमें बॉल्स को रख कर स्टफिंग को बंद कर देंगे इस तरह से। अब इसको बीच से दबाते हुए इस तरह से हल्का सा पतला कर लेंगे इस तरह से। बाकी लोई को भी इसी तरह से भरकर तैयार कर लेंगे।
A few moments later.
देखिए फ्रेंड्स, मैंने लोई में स्टफिंग भरकर तैयार कर लिया है। अब चलते हैं इसको तल लेने। मैंने यहाँ पर एक कढ़ाई में तेल को हल्का गर्म कर लिया है। अब एक एक करके इसमें कचौड़ी को डालेंगे।
अब इसे लो फ्लेम पे दो मिनट पकने देंगे।
A few moments later.
देखिए फ्रेंड्स, दो मिनट हो गए हैं और सारे कचौड़ी ऊपर आ गया है। अब इसे लो फ्लेम पर ही उलट पलट कर क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से फूल रहा है कचौड़ी।
A few moments later.
देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसे उलट पलट कर हल्का ब्राउन होने तक तल लिया है। अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब इसी तरह से बाकी कचौड़ियों को भी तल लेंगे।